Dear Students, Welcome Back! यदि आप मेरे साथ बने हुए हैं इस सिरीज में, तो आपको पता होगा कि UGC NET के Past Year Paper Analysis सब भी जितने अभी तक आए हैं जब से MCQ सुरू हुआ है 2011 से 2021 तक के Paper को Theme-Wise Analyze करने का एक प्रयास है जिससे समझ पाएं कि किस Range के Question आते हैं हर Theme से और फिर Preparation के लिए Strategy बनाई जाए है उस क्रम में हम पहुँच चुके हैं Part 3 जिसमें हम 6 साइकल की चर्चा कर रहे हैं 2014 से 2016 और उसमें हमने Theme लिया है Political Theory की Part 3 में अभी तक हम लोग ने As usual WPT याने Western Political Thought और Indian Political Thought को कवर कर लिया यह थर्ड है फिर हम लोग आगे जो है Comparative Politics, Public Administration, International Relations and Indian Policy and Constitution उसके साथ हम लोग खतम करेंगे So let us begin Theme-wise Past Year Paper Analysis of UGC NET Part 3 Political Theory सबसे पहले June 2014 Paper 2 देखते हैं First question है, question number भी आप इसमें देख सकते हैं Identify the correct sequence of the tenets of, tenets मतलब जो उसके main core thought है, tenets Tenets of Behavioralism as advocated by David Easton आपको पता है कि Behavioralism 1950s में यह आपको याद रखना चाहिए यह date इसमें एक तरह का movement था political science में जो political science को science के तरफ ले गया, natural science के तरफ data, quantification, testable hypothesis, observation and इस type के tools and technique जो natural science के experiment में होते हैं वो political science में आने लगे उसके एक बहुत बड़े जो प्रनेता थे या founder थे वो David Easton थे यह एक बहुत अजीब सी बात है, बहुत curious बात है कि David Easton ने post-behavioralism की भी इस्थापना की, बतर एक तरफ तो behavioralism और फिर उसके आगे निकल करके उन्होंने उसको एक तरह से denounce करते हुए या एक तरह से उसको सुधार करते हुए post-behavioralism की भी इस्थापना की, उन्होंने आठ characteristic जो है behavioralism के बताए जो मैंने यहाँ पर दिया है, वो एक particular क्रम में उन्हें बताए यह question तो बहुत बेकार है मेरे इसाब से कि वो क्रम पूछा जाए, यह it doesn't matter, उन्होंने यह क्रम दिया कि regularities, verification, technique, qualification ब्ला ब्ला पर सकते हैं, लेकिन यह ऐसा नहीं कि पहले ही आएगा, बाद में यह आएगा, लेकिन यह question वही पूछता है, जो कि बहुत ही credo, उन्होंने credo of relevance of post-behavioralism दिया था, इस्टन ने, इसको आप ऐसा समझे है कि 17th of post-behavioralism, post-behavioralism क्या है, जब 60s और 70s में जब लोगों को यह समझ माया लगा कि behavioralism ने काफी एक balance को बिगार दिया है, जो fact और value के बीच में जो balance होता है, इस्टन ने आगे, question भी उन्होंने कहा था, कि हम उस तरह से value को political science में नहीं छोड़ सकते हैं, जिसे हम अपने कपड़े बदलते हैं, बतलब value के बगएर जो है, political science कुछ भी नहीं है, केवल fact, fact, fact से नहीं होगा तो वहाँ पे, जो है, post-behavioralism आती है, जो एक तरह का synthesis था, fact value का, तो उसमें भी seven credo या टेनेट जो है, यहाँ पे हैं, इसको भी याद कर लीजिए, और eight characteristics of behavioralism, दोनों David Stern ने दिया है, उसको याद कर लीजिए, अब यहाँ पे आईए, यह match करते हैं, यह सब जो हैं, बहु इसे question बहुत पूछा जाता है, कि who is the founder of behavioral approach to political science, तो वो Charles Edward Merriam को माना जाता है, तो आप इसको रख लीजिए, यह बहुत ही अच्छा question है, जो यहाँ पूछा नहीं है, लेकिन उनने एक book जो लिखा था, वो यहाँ दिया गया है, new aspect of politics, तो इससे आप match तो करी लेंगे, एक ही में है, बाकी आप match कर जाएगा, हेंज यूलेन जो है, इनका spelling गलत दिया गया है, यह लाओ है, यह यूलेन लिख दिया है, यह लाओ जो है, he was considered as a real pioneer, वो स्टैनफोर्ड में थे, in what became the behavioral movement, तो यह behavioral movement के यह भी एक pioneer थे, Charles Edward Merriam भी, और Leo Strauss जो थे, वो सुरू से यह कहते थ कि value को मत छोड़ो, normativism को मत छोड़ो, political philosophy को मत छोड़ो, तो political philosophy की जहां जिक राएगी, वहां Leo Strauss का आएगा, normativism का आएगा, value का आएगा, political science में, तो यह सब बहुत ही pioneer रहे हैं, अब हम लोग next cycle पाते हैं, June 2014, paper 3, who described political theory as the systemic, systematic thinking about the purpose of the government, आपको पता है कि एक साह में, state or government और उसके जो purpose, उसके institution, यही जो है main political theory का content या focus होता था, तो यहां पर वही कह रहे हैं कि political theory कुछ नहीं है, systematic thinking about the purpose of the government, और यह कहने वाले, I hope कि आप pause करके यह सब को check करते हैं, आप video को pause कर लीजिए, अपना guess कीजिए, फिर मेरा answer को सुनिए, इसका सही जवाब जो है, यह प्ल प्लामिनेज, मैं बहुत सही प्लामिनेज, मैं बहुत सही प्लामिनेज नहीं कर रहा हूंगा, John Petrov Plamines, was a Serbian political philosopher from Montagnor, आज के date में Montagnor, जो है वो, अलग country भी हो चुकी है, who taught at the University of Oxford, और वो अपने political obligation के लिए, और theory of democracy के जाने जाते हैं, उन्होंने ही यही बात कही थी, आप जानते हैं, तो जानते हैं, it's a very very difficult question to pick beforehand, December 2014 के paper 2 में आते हैं, which of the following is not a feature of liberal communitarian debate, आपको जब भी liberal communitarian के बात आए, तो चार थिंकर को आपका भी मत भूलियेगा, Charles Taylor, Alastadar McLintyre, Sandal, and Walger, उनका first name देख लीजेगा, यह चारो जो है, परनेता हैं, फाउंडर हैं, liberal communitarian, communitarianism basically के आगे question भी है, वो यह कहते हैं कि एक individual हवा में नहीं होता है, मतलब वो abstract या unincumbered नहीं होता है, उसकी रचना ही समाज के बीच में रहते हुए होती है, एक समाजिक प्रानी के रूप में होती है, मतलब उसका अपना अलग existence नहीं है society या group या community जो है, वो एक essential fact and feature है life का individual के और उसके बगर individual का कोई माइने नहीं है, वो bearless नहीं है, पतवार के बिना नहीं है, यह उनका कहना है, इसलिए community को nurture करना चाहिए, और जो individualist liberalism जो है, जो classical liberalism वो कहीं नहीं कहीं community को undermine करती है, और इससे जो है वो जूटा जो है और false जो है theory बना लेती है, theory of justice हो, चाहिए liberty हो, वो सब जूटा बन जाता है, यह basically उनका कहना है, so यहाँ पे आप देखेंगे, तो conception of self जैसा उनका कहना है, कि वो self-situated होता है, वो समाज के दोड़ा ही constitute होता है, गढ़ा जाता है, ना कि unincumbered, मतलब वो समाज से अलग कोई anomie नहीं होता है, वो या एकदम अलग थलग individual नहीं होता है, तो यह सही है, universalism versus particularism, कि उनका कहना है कि community या समाज हर जगा अलग है, उसके अलग value system है, अलग उनके माइने है, life के world view है, इसलिए universalism नहीं होता है, एक जगा आपने justice theory बना लिया, और वो अमेरिका से लेके Timbuktu तक आप सुचेंगे, वो लागू हो जाया, ऐसा होता नहीं है, हर समाज में अलग-अलग sociocultural context में उसको देखना पड़ता है, तो यह भी सही है, state neutrality versus non neutrality of state, यहाँ पर communitarians चुकि group और community को pressure देते हैं, तो इनका कहना है कि state एक essential component है, क्योंकि वो community of communities होता है, और उनको different community में empire का role करना होता है, तो leases fair नहीं हो सकता है, state जो है, मुख दर्शक नहीं रह सकती है, different community के बीच में, तो अंत में एक ही बच गया, जो सही होगा, क्योंकि बाकि तीन सही है, totalitarianism, procedural versus communitarian, ऐसा कुछ नहीं है कि there is two type of totalitarianism and all, totalitarianism को communitarianism भी उसको avoid करते हैं, which of the following is not a reason for the decline of political theory of David Easton, द बताया है, तो वहाँ पर decline of political theory की बात होएं लगे, अब यहाँ theory जो word है, वो normative theory जोड लीजिए, या political philosophy जोड लीजिए, जो theory बहुँ जादा, norm, value, ethics, prescriptive, out to be, ideal, इसकी बात करती थी, जो abstract reasoning, transcendental knowledge, जो परे, जो parlockic knowledge है, उसकी बात करती थी, plateau का याद कीजिए, तो उसको जो है, नकारा जाएन लगा, behavioralism के movement के जमाने में, तो David Easton ने कहा कि, क्यों political theory का decline हो रहा है उसी time में, उन्होंने कहा कि, वो बहुत जादा historicism उसे इंबिल्ट हो गए, मतलब कि, ठिंकर जो है, वो history को देखते हैं, और जिस type का हुआ है, उसी basis प्रेडिक्ट करना लगते हैं, कि future भी ऐसा होगा, moral relativism घुज गया है, मतलब कि, मतलब political theory जो है, fragmented हो गई है, जैसा कि communitarian कहते हैं, कि हमारा जो morality है, वो universal नहीं है, हर समाज का community का अलग-अलग morality है, ऐसा सोचा जाएगा, तो फिर कोई theory नहीं बन सकेगी, क्योंकि फिर तो हो कुछ न कुछ universalism तो चाहिए है, तो ये भी उसका कारण है, ideological reductionism नहीं था, hyper factualism था, मतलब कि fact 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 भीना ये सोचे हुए कि इसका linkage क्या है theory से, के वल fact जुटा लिया, लेकिन क्यों जुटाया ये पता नहीं है, तो ये तीनों थी, इसको याद कर लीजे, ये नहीं था, और य ये एक तो बहुत अच्छा definition है, हमारे student, जो मेरे student है, उनको ये समझना चाहिए कि हम politics क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि आदमी एक social animal है, Aristotle का याद कीजिये, और वो एक group में life जीता है, family, समाज, फिर state and all, even global समाज, तो और उसमें different organization होते हैं, चाहे parliament हो, चाहे वो even family हो, चाहे वो corporate हो, different organization है, parliament है, तो वो group life को manage करता है, बहुत सारे उसमें issues होते हैं, decision लेने पड़ते हैं, collective problem होते हैं, social problem जो बहुत complex होते हैं, उसको कैसे सुधार जाए और कैसे एक individual और समाज का balance रह करके, individual भी flourish करे और समा आज भी जो intact रहे है, यह political science का एक प्रशन है, predicament है, जिसको solve करने की political theory बनती है, और वह ही इस definition में कहा जा रहा है, इसको कहने वाले जो है, यह George Holland, सबाइन थे, इन्होंने जो book लिखा था, यह history of political theory, यह एक seminal book है, बहुत पहले लिखे हैं, 1937 में एक तरह का गरंथ है, और जिसमें की वो पूरे जो political thought है, ancient Greece plateau, Aristotle से ले करके, और Nazism, जो 1930 में fascism का उदे हुआ है, वहां तक उन्होंने political theory का एक तोरे historical journey दिया है, political thought का, which one of, उसी किताब में उन्होंने यह बात कही है, which one of the following answer is incorrect regarding neoliberalism, आपको पता है, नियो लिबरलिजम अभी जो दौर चल रहा है, ग सबसे बड़े मासकट थे वोर्ड में, फेडरिक हयाक जो है, वो उसके economical guru थे, Margaret Thatcher के, Robert Nozik, जो है वो, अमेरिका में नियो लिबरलिजम के जनक या समर्थक रहे हैं, so, नियो लिबरलिजम, नियो लिबरल विजन, largely evolved during the government of Ronald Reagan, Margaret Thatcher, बहुल सही है, it attacked, यह हमको तो not करना है, त attack the Keynesian notion of international economic order, Keynesian notion मैंने बहुत रवताया है, कि married Keynes, Keynes नहीं यह दिया था, कि जो government की expenditure दी ज़्यादा होगी, infrastructure में, development में, तो उससे consumption economy में, sorry, economy में consumption बढ़ेगा, और उससे जो है economic development होगा, मतलब government अपना fiscal deficit ज़्यादा रखे, और ज़्यादा जो है, वो infrastructure or development में invest करे, consume करे, consumption, government consumption ज़्यादा होनी चाहिए, उसको उलट दिया गया, यहाँ पर हो गया कि नहीं, उसको demand side management कहा जाता था, कि government demand बढ़ाया है economy में, अब होने लगा Frederick Hayak का कि no supply side management होनी चाहिए, मतलब government को demand के बज़ाए supply को control और manage करना चाहिए, कि goods and services जो है adequate quantity में, available हो at the best prices, और उसमें competition हो supplier में जिसे की prices कम हो, it emerged as a total negation of lesser fare economics, lesser fare मतलब वो government जो टांग नहीं अडाती economic मामलों में, या even किसी भी मामलों में, मतलब मूख दर्शक neutral बनी रहती है, तो यह, it emerged as a total negation, अब इतम बिलकुल उल्टा है, no, it wanted lesser fare economics, मतलब कि government टांग ना रहा है, private sector को छोड़ दे जो वो करती ह तो यह wrong statement, इसलिए यही सही option है, और तो last वाली सही होगी, its emphasis is on free market and liberal reform, of course free market liberal reform पे इसके थे, इसी के तहत neoliberal ideology के तहत Washington consensus लाया गया, उसी के तहत structural adjustment program पुरे दुनिया में चलाया गया, जिसमें इंडिया ने भी भाग लिया, who of the following lamented the death of political philosophy, जैसा मैंने बताया कि 1950s में behavioral revolution के दौर में, कई thinker ने यह कहना सुरू कर दिया कि जो normative political theory है या political philosophy उसका अंत हो गया है, उसमें सबसे ज़्यादा जो इस तरह से बात कहने वाले थे, Peter Lashlet से जोन्होंने declare कर दिया कि political theory is dead, lamented का मतलब होता है एक तरह का उन्होंने अफसोस जाहिर किया कि political theory या political philosophy या normative political theory is dead, अब इस question का additional information में दे रहा हूँ कि thinkers who declared decline of political theory आपको जानना चाहिए, डेविड इस्टन ने भी कहा था, Peter Lashlet जोन्होंने कहा political theory is dead, रेइमर ने कहा political theory is in doghouse, मतलब कि बिलकुर बरबाद हो गई है, Robert Dell जो pluralism के समर्थक थे, Alfred Cobain and Dante Germino, Germino एक बार और आएंगे question में, ये वो thinker है जोन्होंने कहा कि no, political theory revive होगी, मतलब फिर से जो है normative political theory revive होगी, fact value का समिस्टर नोना चाहिए, इसे आप Berlin, आपको पता है, two concept of liberty लिखने वाले, Leo Strauss जिन्होंने हमेशा value और normatism को value दिया, Sabain जिनका भी आपने देखा book, History of political theory, Hannah Arden, एक बहुत बड़ी एक woman thinker जो Jews थी, America के बसी, totalism पे लिखती थी, Eric Waglin को आपनी जानते होंगे, लेकिन याद कर लीजिये, David Easton, yes, ये दोनों जगह आते हैं, इन्हों रिवाइबल के भी परिकल्पना की, post-behavioralism भी और behavioralism भी, and Oxard, जो की historical approach अपनाते हैं, John Rawl, जिन्होंने की normative political theory को, फिर से जिन्दा किया, 20th century में, Robert Naugick, yes, Robert Naugick, जो है, वो भी normative political theory ही, उनका जो, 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 जो book है, Entitlement Theory of Justice, जो को एक state and archie and utopia, वो एक normative approach ही है, and Herbert Marcus, जो की normal time में critical thinker बाने जाते हैं, और वो भी normatism के एक समर थक रहे हैं, तो यह important है, दोनों को याद कर लिए जाते हैं, which one of the following answer is correct regarding post-marxism, post-marxism क्या है, देखिए, post-word कहीं लग जाना, post-feminism, मतलब feminism से आगे निकल जाना, post-behavioralism, मतलब behavioralism को पीछे छोड़ के आगे निकल जाना, post-marxism, मतलब marxism को छोड़ के आगे निकल जाना, marxism की कई चीजों को नकार देना, जैसे कि economic determinism, या state का instrumental role and all, कई चीजों को वो revise करते हैं, वो post-marxism है, अब यहाँ पढ़ लीजिए कि ये Ernesto Laclau and Chantel Moffay, मेरी pronunciation गलत है, आप इसको सही पढ़ लीजिएगा, इनकी ये दो theorist याद रखिये, post-marxism में, और Louis Althusser को जोड़ याद कीजिए, इन्होंने post-marxism को बहने में काफी काम किया and इनका तो मैं pronounce भी नहीं कर सकता हूँ, आप पढ़ लीजिए, but you should know, ये सब अलग question में आपको ये पूछा जाएगा, कि कौन जो है, post-marxism के जनक माने जाते हैं, किसने इने बढ़ावाद है, चार को जो याद रखिये, अब इसमें आप देखिएगा, तो all of the above है, answer बिल्कुल all of the above है, आप सब पढ़ लीजिए, बेसिकली यही है कि working class से उनको आगे निकल गए, कोई proletarian movement नहीं है, और economic class interest जो है, वो उससे भी आगे निकल गए, वो autonomous होता है, ideology और politics से, ऐसा नहीं है कि वो, चुकि marxism जो कहते हैं कि economic determinism sort of जो है, वो ऐसा नहीं है, उसमें और बहुत सारे issues हैं, so basically, यह जो है, all of the above जब भी आए, तो मैं आपको बिताता रहता हूँ, कि वही ज़्यादा सही होती है, और यहां पर बहुती logical भी है, common sense से भी आप देख सकते हैं, which one of the following statement is incorrect regarding political ideology, political ideology, मैंने भी जस्ट आपको बताया, Tussit D. Tracy, जो भी उनका नाम है, उन्होंने इसको दिया था, first time ideology, word coin किया था, ideology आपको पता है, क्या माइन होता है, एक particular type का, जो यहां पर लिखा हुआ भी है, it is a kind of believe system, which helps to structure, how the world is understood and explained, यही है, मतलब, ideology जो है, वो reality नहीं है, लेकिन reality को समझने के लिए, जो आपने दिमाग में एक concept map बना लेते हैं, reality का जो एक image बना लेते हैं, बहुत एक complex issue पे, जैसे politics पे, वो ideology हो जाती है, जैसे एक ideology, माल जी की feminism की ideology है, तो आपने बना लिया है, कि patriarchy जो है, वो ही गलत है, वो ही cruel है, gender जो है, वो social norm है, मतलब, social creation है, sex biological है, man-woman equal है, लेकिन man ने हमें साथ दबाया है, इस तरह के एक ideology बनाते हैं, उसी तरह से liberalism एक ideology है, marxism एक ideology भी है, and like that. It is a set of ideas which provide the basis for some kind of political action. तो ये भी सही है, it is an action-oriented belief system, ये भी सही है, political ideology is not the same as political theory, दोनों अलग-अलग है, ideology कही ने कहीं रीजन से, short circuit होती है, चुकि ये सारे सही है, इसलिए इस question को invalid कर दिया, UGC net ने, क्योंकि वो पूछी नहीं पाया, ठीक से, इसमें कोई भी गलत नहीं है, इसलिए ये invalid हो गया, पर देख लिए ये क्या मतलब की बेफकुफी होती ही, UGC net level में कितनी गलतियां करते हैं, आगे भी आप देखेंगे, कुछ और question में भी गलतियां किया है, वह अब देखेंगे, Who of the following said, Lenin's party was designed to be an elite, a minority chosen for intellectual and moral superiority, the most advanced part of the working class, and so it is vanguard, vanguard मतलब जो front पे रहती है, जो lead करती है, ये इतनी लंबी चौरी, Lenin के vanguard, party as a vanguard, को जो है, again G.S. Sabahin ने कहा है, एक तरह से criticize करते हैं, G.S. Sabahin दूसरी बहाते हैं, इस तरह कुश्यन को पकड़ना बहुत difficult है, आप जानते हैं, तो जानते हैं, June 2015, paper 2 पे चलते हैं, which one of the following is a factor for Fukuama leading to the triumph of liberal democracy, आपको पता है कि Fukuama ने book लिखा था, End of the History and Last Man, और ये book इतनी famous है, ये इसके बिना तो मैंने नहीं देखा है, कि कोई भी question paper, political thought का मैं उसको solve कर पाया हूँ, ये और Samuel Huttington का the class of civilization, तो ये दो कोमेसा यादर के, उसमें वो ये कहते हैं कि, ये end of history, end of history एक बहुत ही common term है, इसका मतलब होता है कि, अब इससे उपर जो है, human, जो arrangement है, social life का, उसका pinnacle हो गया, उसका janit हो गया, उसका summit हो गया, उससे उपर अब नहीं चाह सकते हैं, ये ही कहना है, और वो उसमें कहना है कि, ये social arrangement जो है, वो क्या है, liberal democracy and free market economy, अब ये ही जो है, मतलब कि best social and socio-economic arrangement है, और वो इनन इसलिए कहा कि, पहले fascism खतम हो गई, corporatism खतम हो गई, हेगल इस टाइब कहा दिया था, और फिर communism ये socialism खतम हो गई, तो केवाल liberalism बच गया, 1989-90 आते आते जब ये बुक लिखी गई थी, फुक्वामा अभी भी हैं, और वो इधा उदर काफी भाशन देते हैं, मैंने उनकी काफी सुनी है, तो वो ऐसा क्यों कहते हैं, ये कहते हैं कि क्यों जीत गया, ये जो liberalism थी, triumph of liberal democracy, इसमें है the struggle for recognition, अभी इसका पूरा explanation तो आपको और research करना पड़ेगा, लेकिन चलिए, ये common sense आप कह सकते हैं, कि ये सब सही होगा, the logic of science and mastery over nature ठीक है, क्योंकि science पर ज्यादा focus था, the absence of major contradictions in liberal democracy है, तो कहेंगे ही, जबकि बहुत contradictions है, the triumph of liberalism is more in terms of economics than ideology, ये इसलिए मैं कह रहा था, इन सब को आप तेव नहीं भी आप confuse हो रहे हैं, तो ये एक outlandish crude statement है, जो हम ऐसा कहते हैं हम, कि ऐसे statement को पहचानी है, वो गलत होगा ही होगा, क्या कभी ऐसा हो सकता है, कि it is more liberalism, जो triumph, जो उसकी जो victory है, triumph बतला victory, victory liberalism की, जादा economics में है than ideology, no, दोनों ही था ideology, and economics दोनों में थी, इसलिए ये गलत statement है, ये ही आपको एक ही statement गलत खोजना है, आपको मिल गया, which one of the following is not a feature of Eastern's intellectual foundation, stone of behavioralism, अब फिर से वही art, आप देख लीजे, art मैं से देखे कि इसमें कौन नहीं, आप देखेंगे, stratification नहीं है, यही सही, but इसके लिए आपको ये art, जो teenage है, वो behavioralism के, Eastern के, याद रखने हैं परेंगे, फिर मैं बोल राउं, dear strength, seven credo भी याद रखेंगे, वो भी उद नहीं important, June 2015, paper three, who among the following said that, post-behavioralism was a genuine revolution, not a reaction, a becoming, जैसे being से becoming हो जाता है, fool के होने का हिसास, and fool भो जाना, a becoming, not a preservation, मतलब यह status quo ही तनी था, यह एक change था, a reform, यह एक reform है, not a counter reformation, इस तरह के अच्छी अच्छी बाते, post-behavioralism बारे में कौन बोलेंगे, David Easton बोलेंगे, क्योंकि वही उसके पढ़नेता थे, उन्होंने seven credo दिया था, मैंने यहाँ फिर से एक बार दे दिया है, कि value को हम political science से नहीं निकाल सकते है, political theory से नहीं निकाल सकते है, David Easton, David Easton जो है, एक और fact जान लीजे, कि यह system approach के जनक है political science में, आगे एक question भी है, जहांपे कि general system theory को customize या adopt किया, इन्होंने political science के लिए, इससे जुड़ा हुआ एक और concept मैं बना लीजे, कि जिस तरह comparative politics में, David Easton जनक है system approach के, उसी तरह से international relation में, Kaplan जो है, Morten Kaplan, Norton Kaplan, Morten या Norton चेक कर लीजेगा, Kaplan जो है, Kaplan जो है, he is the pioneer of system approach in international relation, यह सब पूछा जाता है, who among the following characterized early liberalism, early liberalism, classical liberalism as possessive individual, यह इतना आसान question है, यदि आप मेरे साथ बने हुए हैं, तो आप कभी भूल नहीं सकते कि, यह word जो क्वाइन किया था, यह Macpherson ने किया था, C.B. Macpherson, Canadian, जो की एक तरह से Marxist thinker हैं, उन्होंने individualism, उस तरह की individualism, जो इतनी स्वार्थी होती है, जो केवल अपने बारे में सोचती है, समाज, इवन किसी परिवार के बारे में भी नहीं, जो उनका कहना था, कि यह जो लॉक एन होब्स का, जो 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 liberalism है, वो possessive individualism है, कि हमारे पास जादा सा संपती हो, कार हो, गाड़ी हो, बंगला हो, इवन हमार पास करोर रुपे हो, फिर भी एक रुपे भी हम भीखना देना चाहें, इस टाइब की जो थाट, जिस individualism में होती हो, possessive individualism हो गया, December 2015, paper 2 देखते हैं, Scholasticism of middle age sought to establish, देखे, scholasticism पे आप पढ़ेंगे, तो वो एक दौर था middle age में, जहां पे की, जो school, college, या जो भी उसमें के थे institution, उसमें theology, मतलब religion, spirituality, इतना हावी हो गया था, कि even philosophy, science, सब को जो है religion के, दाइरे में, या उसके domain में ही पढ़ाया जाता था, तो यहां जब पढ़ेंगे, तो the ascendancy of theology over philosophy हो गया था, and subordination of rational element, जो था rational logical reason, वो subordinate हो गया था, theological element of the church पे, church की सब भी कुछ, मतलब church ही philosophy, ज्यान, science का जो है वो भंडार है, वहीं वो जो कह रहा है, और सब बखवास था, जो modern age में हम लो उसको चटक दिया, साइन्स पे हम लो चले गए, church अलग हो गया हमारे life से, मतलब religion हमारे secular life से अलग हो गया, science, logic, rationality पे बेस हमारा जीवन हो गया, जिसको की वेवर ने कहा, rational authority हो गयी, modernization आ गया, bureaucracy हो गयी, science and technology आ गया, और modern जो है, political arrangement like democracy, in parliament, and all those type के हुए, तो उसे हम जो हट गये, जो medieval time में, जो church based जो हमारी philosophy, knowledge, और कहिए science, जो गयान, epistemology, सब जो हमारे theology से guided होती थे, C and D. अब यहां पे देखिए region adjacent है, power corrupts and absolute power corrupts absolutely, अब यह तो अपने आप में question है, कि यह किस ने कहा है, यह Lord Axan ने कहा है, तो यह तो आप भूलियेगा मत, Lord Axan, तो Lord Axan ने यह sentence कहा है, कि power corrupt करता है, और absolute power corrupts absolutely, इसलिए, democracy is the best antidote, यह check against the misuse of power, as the power is distributed among various groups, यह एक pluralism, plural democracy का है, यह आप कह लिजे, Montex ने जो कहा था, कि three organ में divide होनी चाहिए, like lay slasher, judiciary, executive, check and balance होना चाहिए, जिससे की absolute power किसी को ना मिले, क्योंकि absolute power मिलेगा, तो वो corrupt होगा ही होगा, यह power का nature है, तो A, पतर एजर्शन is true, region is true, and region correctly explained, एजर्शन, communitarian theory, lay emphasis on, अबको मैंने कहा तक, आगे question और मिलेगा, communitarianism पे, और इसका जो पहला है, वही इसका सबसे सही, community as an inescapable, या indispensable, या essential ideal, मतलब उसके बगेर नहीं चल सकता, मनुस्य का जीवन, community, a stable community is required for individual, for human life, बाकि तो ठीक नहीं है, क्योंकि unlimited freedom, individually नहीं मानते हैं, limited role of state नहीं मानते हैं, इसका बहुत important role बाहनते हैं, partial regulation of market economy, ऐसी कोई बात ऐसी है, नहीं market economy के लिए इनका भी, यह liberal, quite liberal है, given below two statements, चलिए एजरेशन पढ़ते हैं, behavioral political theory sought to eliminate the role of value, and make political science a pure science and quantitative, यह तो मैंने भी आपको just समझा है, yes, यह था, ऐसा behavioral revolution तो यह true है, reason इसका बता रहा है कि political science being a social science, can never be value free, जो कि Eastern ने कहा कि हम अपने court की तरह value को नहीं बदल सकते, as it deals with human beings who are value bound, यह सही है, तो यह reason भी सही है, लेकिन यह इसको explain नहीं करता है, आप सोच के देखेगा, इसलिए सही है, जो official answer है कि B, A and R both are true, but R does not explain B. December 2015 के paper 3 में चलते हैं, who among the following referred to decline of political theory? अब देखे, डेविड इस्टन ने decline के बाद की, आपने देखा, तीन reason भी बताया, Alfred Coban ने किया, Laslett, Robert Dalsam ने किया, अब इन के बारे में तो मुझे sure नहीं, लेकिन यह चारों ने किया, लेकिन जो इसका official answer में यह लिखा हुआ है, कि इस question को invalid declared कर दिया, इसका ठीक से नहीं बना था, तो इसको आप invalid मान लिजे, वह से आप और research कर लिजेगा, तो आप देख सकते हैं, कैसे जो है, इतने कम question में भी, UGC net के setter कितनी गलतियां करते हैं, question number two देखते हैं, इसमें भी समस्या है, क्या problem है, देखेंगे, which of the following statement are true regarding political theory, अब आप देखेंगे, आप इसको पढ़ेंगे, it accepts scienticism and repudiate normativism, repudiate का मतलब कि वह उसको त्याग देती है, तो ऐसा तो है नहीं, यह तो गलत है, तो इसमें हमको क्या देख रहा है, true, तो यह तो गलत हो गया, it synthesizes political philosophy and scientific inquiry, और political phenomenon, एक दम बिल्कुल true है, यह यह दोनों को synthesize करते है, एक तरह political philosophy है, normativism है, और दूसरे जरह political phenomenon, as a scientific inquiry, तो यह सही है, it is structural and institutional, and examine the logic and basis of political institution, और organizing, यह भी अपने आप में सही है, लेकिन चलिए इसको हम question mark कर देते हैं, और यह बिल्कुल सही है, political theory is philosophical as well as, scientific, normative as well as, empirical, evaluative as well as, explanatory, historical as well as, analytical, यह सब है, सबका mixture है, और यही बात यह भी भीगाती है, लेकिन इसका official answer है D only, मतलब इसके अनुसार से यह गलत है, जो कि बिल्कुल गलत नहीं है, B statement बिल्कुल सही है, तो मेरे अनुसार से B and D होना चाहिए, जो इसमें option है ही नहीं, अब इसके अलावा मैं question mark कर रहा हूँ, आप चेकर लिजी, जो ऑफिर से अनुसर है D only, यह wrong है मेरे अनुसार से, यह भी इसको भी invalid कर देना चाहिए, यह भी इसमें भी problem है, इसको भी invalid होना चाहिए, which of the following is true of modern liberalism, modern liberalism आपको पता है, जो John Rawl ने सुरुआत की, जिसको की एक तरह से आप positive liberalism, या normative liberalism भी कह सकते हैं, मतलब जहां पर कि distributive justice की बात आजाती है, गरीबों का ध्यान रखना है, welfare state की परिकल्पना आती है, मतलब कि आप Robin Hood बन सकता है, इस्टेट आप progressive tax लगाएं, अमीरों से wealth tax लें और गरीबों में बाटें, मतलब कि pure classical realism से आगे निकल जाना, जहां पर कि, मतलब हमको मतलब ही नहीं है, कौन अमीर है, कौन गरीब है, गरीब मरे, लेकिन सब को यह अपना competition, और फिर, मतलब equal opportunity के उलहम दे रहे हैं, उसकी बात नहीं होती है, जहां पर कहीं न कहीं, जो है, वो substantive equality की बात आने लगती है, उसको modern liberalism कहते हैं, तो वो liberalism रहे गई नहीं, तो यह true है, recognizes the importance of group, ऐसा नहीं है कि यह कोई communitarian thinking था, यह group को recognize नहीं करते थे, यह करते तो individual liberty को ही थे, over group, लेकिन फिर भी यह मानते थे कि, जो गरीब गुरुआ हैं, जो दबे कुछले, marginalized हैं, उनको जरूर distributive justice मिल ली चाहिए, तो यह मैं question mark रखूँगा, support the limited role of state, no, यह welfare state के परिकल्पना करते थे, गलत था, support the state regulation to safeguard the week, yes, तो इसका सही answer हों चाहिए, A और D मेरे हिसाब से, A और D है भी यहां पर, लेकिन इसका official answer है, B और D, मतलब यह कहते हैं कि group को देती है, और D, तो आप बस चेक कर लिजए, मेरे अमसार से, यह जो official answer है, यह सही नहीं है, मैं question mark कर रहा हूँ, June 2016, paper 2 को देखते हैं, Who among the following consider marxism to be an ideology, rather than the political theory, आपने देखा कि political theory, ideology में यह फरक होता है, कि ideology short-circuited होती है region से, एक limit के बाद वो reason को छोड़ देती है, बस एक तरह का belief हो जाता है, और यह कहने वाले जो है germino है, अब germino के बारे में भी पढ़ लीजिए, और इसको और थ्वाय research भी कर लीजिए, Who among the, जर्मिनों ने भी जो है political theory के decline की भविस्वानी की थी, Who among the following said research untutored by theory, मतलब कि ऐसा research जो theory के दोरा back नहीं है, वो trivial है, और जो theory data के दोरा supportive नहीं है, वो futile है, बेकार है, यह कहने वाले भी David Easton ही थे, तो एक बार फिर से Charles Merriam को देखिए, founder of behavioral revolution, डेहल, जो पॉली आर्ची बुक लिखा, यह political pluralism के एक तरह के बहुत बड़े proponent रहे हैं, तो David Easton कितने बार आ रहे हैं आप इसको देखिए, कितना important है, David Easton, Fuchuama, Samuel Huttington, इन सब को बहुत गौर से आपको उनकी सारे question को देखने चाहिए, कि वो कहीं न कहीं टपक पढ़ेंगे बहुत जग़े, June 2016, paper 3 देखते हैं, who among the following said that political theory stands for an abstract model of political order, मतलब कि जो political order है, जो political arrangement है, उसका एक जो प्रती रूप जो दिमाग में बन सकता है, abstract मतलब क्या होता है, जो really नहीं है, मतलब कि जो imagination जैसी कह लिजी, abstract है, जो छुपा हुआ है, तो abstract जो है model जो है, वो political, real political order का वो political theory है, ये कहने वाले W.T. Bloom, ब्लूम थे, ब्लूम, अब इनके बारे में और पढ़ लीजिये, तो रिसेर्च कर लीजिये, Which one of the following statement is not true? ये असान question है, ये difficult question था, classical political theory is qualitative, सही है, behavioral political theory is quantitative, सही है, post behavioral political theory is both quantitative and qualitative, सही है, दोनों को मिला दिया, तो चौथा अपने आप में गलत होगा, behavioral theory is not especially concerned with Anglo-American model, तो ये is especially concerned with Anglo-American model, Which one of the following statement is not true? ये भी असान है, Neoliberalism referred to significant revival of interest in classical liberalism, सही है, तभी तो वो Neoliberalism कलाती है, Neoliberal ideas were taken up by the political parties of the new right in Britain, Yes, new right in Britain, new right in US also, The revival of the classical liberalism occurred as a reaction against the onset of a world recession in the 1970s, ये भी सही है, Keynesian economy उसमें तक जो है, काफी recession ला चुकी थी, T.H. Green, तो इसलिए ये सही होगा ही, कोई कि गलत होगा, T.H. Green accepted the classical liberal notion of liberty only, Again, ये crude statement होगया, Only, जब आप इस तरह का word लगाते हैं, Only, not at all, तो वो crude statement होता है, जब आप इस तरह से कोई social science में कोई definitive होता नहीं है, और T.H. Green के बारे मैं आपको पता है, कि ये normative liberal thinker थे, इन्होंने classical notion of liberty को सीधा नहीं अपनाया थे, इन्होंने ये तरह के modern liberalism के समर्थक थे, इसलिए वैसे भी गलत है, इसा कुछ भी नहीं है कि सही है, गलत है, लिबरेटिंग है, अच्छा है, बुरा है, इट केन भी अनी आप दीस थेंग्स, ये कहने वाले कौन थे, आपने पाउस करके वीडियो एंसर सोच लिया होगा, तो इसका सही एंसर है, Andrew Haywood, जिन्होंने लिखा, पॉलिटिकल थेोरी पे उन्होंने भुक लिखी है, पॉलिटिक्स पे लिखी है, मैंने उनकी बुक पढ़ी है, और एक बुक जो मुझे पूरी पढ़नी भी है, वो है, पॉलिटिकल आइडियोलोजी एंट्रोड़क्शन 2017 की बुक, एंट्रियू हेवर्ड की, उसमें उन्होंने ये बात कही है, आइड़ फाइड़ करेक्ट सिक्वेंस इन विच जेनरल सिस्टम थियोरी हैस बिन अदॉप्टेड इन सोसल साइंस, अब देखिए, जेनरल सिस्टम थियोरी जो है, वो बाइलोजी में डेफलप की गई, क्योंकि जो बाइलोजीकल सिस्टम है, वो इतना कॉंप्लेक्स होता है, इस हमारा हुमेन सिस्टम, सिस्टम का जो मतलब ये समझा गया, जो बाइलोजी से आई, कि सिस्टम एक होल है, जो कई interacting part से बनता है, वो जो part हैं आपस में energy और matter exchange करते हैं, लगाता है और equilibrium में रहते हैं, ना कि internal equilibrium, बट अपने environment से भी equilibrium में रहते हैं, और ये जो सिस्टम होता है, वो self-sustaining होता है, मतलब अपने आप चलता है, अपने आप पर self-regulating होता है, और ये environment से input लेता है, इसको process कर सकता है, और output जो है थो करता है, और feedback loop से जो है, output input से जुरा रहता है, ये एक system approach है, ये देने वाले थे, Ludwig von Berton Fly, तो ये इन्होंने दिया था, ये नाम इसलिए याद कर लीजिए, कि Austrian scientist थे, ये बहुत बार पूछा जाता है, कि who gave the general system theory, और इसको 1968 में दिया था, और इसको अपनाया गया सबसे पहले, anthropology में, social science में, फिर sociology में, Telkut Parson and many other ने इसको अपनाया, जो कि जहां कि social system के बात कि जनल, कि biological system से अब social system पे आगए, anthropology में socio-cultural system के बात होती थी, and psychology में आया, and फिर political science में आया, कि political system, जो David Easton ने अपनाया, and Morton Kaplan ने भी अपनाया, तो ये देखेंगे, तो anthropology, sociology, psychology, political science, तो ये anthropology 3 से सुरू होगा, 3 के बाद 2 होगी, तो ये सही है, I identify the basic contention, contention मतलब जो आप content करते हैं, assert करते हैं, contentions of dependency theory, ये मैंने just इसलिए ले लिया है, कि dependency theory वैसे तो मैं चाहता है, इसको comparative politics में लेका, लेकिन चलिए theory के बीच में है, तो इसमें देखें क्या है, कि dependency theory basically ये कहता है, कि global level पे unequal exchange है, जो core, जो हैं world में, सेटलाइट या periphery nation से cheap labor, cheap raw material, cheap food product, agriculture product लेते हैं, और उसको process करके महगे दाम में उसको बेज देते हैं, और उसके ही labor को use करके, और इसलिए core जो है, वामीर से अमीर होता जाता है, और जो periphery है, गरीब से गरीब, जो periphery में जो region थोड़े वो develop नजर आते हैं, वो pseudo development है, वो development of under development है, वो real development नहीं है, ये कहने वाले रॉल प्रैबिस, और कॉर्डोसो, और A.G. Frank, अंडर गुंडर फ्रैंक, और वालनस्टीन, ये सब जो है dependency theory के बहुत बड़े थिंग कर रहे हैं, अब इसमें आप देखेंगे, तो correct answer है, development of colony, कोलोनी का तो कोई बात है, इसमेहनी, post-colonism के बात है, तो third world nation provide natural resources and cheap labor ठीक है, industrialization and market economy are conducive for development, इसका कोई मतलब नहीं, advanced western nation prepare perpetuate, अब देखे, आपको एक सही मिला और दो गलत मिला, तो ये सही होगी ही, क्योंकि दो से कम सही नहीं है, तो इसको सही कर लिजए, आप पढ़ लिजएगा, तो इसका मतलब क्या है, B or D, तो B or D, आपको मैंने बहुत कुछ बता ही दिया है, अब यहाँ पर question है, कि who among the following are European thinkers associated with the theory of political elites, elite theory जो है, entrenched economical effluent class हैं, या high caste हैं, या high class हैं, या एक उचे तब के किसी भी तरह से intellectual class से आते हैं, जैसे इंडिया में ब्राहमिन, जो हैं, या च्छतुरिये, ये लोग जमिंदार, ये लोग जो हैं, या उचे class के Muslim, ये सब ruling elites रहे हैं, जो barrister रहे हैं, और उन्हीं लोगों ने Congress बनाया है, तो elite, जो है, वो rule करते हैं, चाहे वो form of government कुछ भी हो, चाहे वो autocracy हो, democracy हो, socialism हो, लेकिन rule जो है, elites करते हैं, और massage जो हैं, बस एक तरह से मूग दरसक ही होती हैं, वो बस vote देती हैं, वो voting में, एक elite group को हडा के, दूसरे elite group को जीताती हैं, बस इतना ही वो करती हैं, साशन तो elite group ही करेगा, चाहे x group करे, चाहे y group करे, यह elite theory है, इसको देने वाले parato हैं, wilfred parato, mozga है, mozga ने ruling class का concept दिया था, parato ने दो concept दिया था, जो exam पुछे आती हैं, circulation of elite, इनका कहना था, circulate करता है, और history is the graveyard of elite, इन्होंने कहा था, C.Right Mill ने, power elite का concept दिया था, American political system में, और Robert Mackel ने, iron law of oligarchy, मैंने सुम पीटर को भी लिया है, जिन्होंने democracy को, एक mayor political method बोला था, जहांपे की, लोग अपने rural को चुनते हैं, आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज शेर करें, सब्सक्राइब करें, कॉमेंट करें, और डाउनलोड करें इस guide को, इस guide में जो मैं बोलता हूँ, तो तीन guide आपके लिए है, यूजिजिनेट के लिए एक IR guide है, जिसमें की international relation पे focus जादा है, लेकिन पूरी self-contained इसमें सब कुछ है, दूसरा जो है general guide है, ETE exam entrance test के लिए, वो भी मैंने अभी तक रखा हुआ है, और एक model test paper है, वो भी आप देख सकते हैं, और एक UGC net की में ज़े टाइम मिला energy रही, तो एक separate guide भी निकालने कोईशिस करेंगे, इस तरह से जो आप मुझसे जुरें और लिखें, मैं आपके mail का जवाब देता हूँ, so see you very soon, अब हम लोग comparative politics पे next video लेकर के आएंगे, कुछ ही दिनों में, bye.